आज चार राज्यों के चुनाव का फटाफट विश्लेषण आपको सुना देते हैं। पहला तो आपको ये जानना बहुत ज़रूरी होगा कि आज जिन चार राज्यों में चुनाव के रिजल्ट्स काउंट हुए, उनमें राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में बीजेपी की लीड हुई और एक राज्य तेलंगाना में कांग्रेस की लीड है। यहाँ पर देखा जा रहा है कि चारों राज्यों में एंटी इनकम्बेंसी जहाँ पर भी थी वहाँ पर बीजेपी आई है। चाहे बात करें राजस्थान की जहाँ पर कांग्रेस की सरकार थी, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। मध्य प्रदेश में सिर्फ एक एक्सेप्शन था, मध्य प्रदेश में सिर्फ प्रो इनकम्बेंसी थी। तेलंगाना में भी एंटी इनकम्बेंसी वेव में अब कांग्रेस की सरकार आई है और केसीआर को, केसीआर की पार्टी जो है बीआरएस और वहां पर टीआरएस, उनको बहुत बड़ा धक्का लगा है। और ऐसा क्यों हुआ है, तो तेलंगाना की ही एक बारी बात कर लेते हैं। मोटा मोटी आपको बताएं कि तेलंगाना में त्रिकोणीय कॉन्टेस्ट नहीं हो पाया था क्योंकि बीजेपी पहले ही चुनाव से पीछे हट गई थी। कहीं ना कहीं उनको आकलन था कि बीजेपी तेलंगाना में चुनाव नहीं जीतने वाली है, लेकिन जो इससे बड़ा फायदा बीजेपी को हुआ है इस दौरान, उनका वोट शेयर बढ़ा है। सात प्रतिशत वोट शेयर पहला होता था, अभी उनका वोट शेयर चौदह प्रतिशत हो गया है। और पहले से जहां एक सीट तेलंगाना में उनको थी, उसमें से बढ़कर सात और सीटें बीजेपी की झोली में तेलंगाना में आई हैं। वहीं केसीआर को जो धक्का लगा है, उनके पहले के मुकाबले आठ सीटें कम हो चुकी हैं। और क्योंकि केसीआर एक तरीके से प्रोजेक्शन उनका ऐसा था मीडिया में और लोगों में कि वो काफ़ी पॉपुलर थे, बशर्ते उन्होंने तेलंगाना में काम किया, लेकिन इस वक्त कहा जा रहा है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा और उनका जो कनेक्ट था लोगों से वो काम आया, डीके शिवकुमार की तेलंगाना में स्ट्रैटेजी काम आई और इसीलिए कांग्रेस इस वक्त तेलंगाना में विजयी दिखाई दे रही है। बात करें मध्य प्रदेश की, मध्य प्रदेश में शिवराज चौहान बहुत बड़ा चेहरा बन के आए हैं और उनका राजनीतिक कद बड़ा था, लेकिन अब इस जीत के बाद ऐसा लग रहा है कि शिवराज चौहान बीजेपी में काफी बड़े कद पर आ गए हैं। आपको याद होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब गुजरात के मुख्यमंत्री होते थे तो काफ़ी बार चुनकर वो मुख्यमंत्री बने और उसके बाद वो यहाँ पहुंचे। तो हो सकता है कि शिवराज चौहान भी उसी स्टेचर पर अब दिखाई दे रहे हों। हो सकता है वो योगी आदित्यनाथ से भी ऊंचा उनका दर्जा इस वक्त पार्टी में दिख रहा है। मध्य प्रदेश में शिवराज चौहान ने अपनी जीत के मामले में बताया है कि जो लाडली बहन स्कीम थी वो महिलाओं ने उनकी सराहना की और बहुत बढ़ चढ़ के महिलाओं ने वोट दिया है मध्य प्रदेश में। इस बार ये भी कहा जा रहा है कि महिलाओं का जो वोट शेयर है वो दो प्रतिशत से ज़्यादा था और कुल वोट शेयर भारतीय जनता पार्टी का आठ प्रतिशत से बढ़ा है मध्य प्रदेश में। तो इसका मतलब है कि सिर्फ महिलाओं ने ही नहीं, काफ़ी बाकी वर्गों ने भी उन्हें वोट देकर चुना है। और निश्चित रूप से मध्य प्रदेश में तो कोई कोई दो राय नहीं है कि शिवराज चौहान ही मुख्यमंत्री बनने वाले हैं दोबारा। बात करें अगर छत्तीसगढ़ की, ये एक सरप्राइज गुगली रही है भारतीय जनता पार्टी के लिए भी, क्योंकि एक्सिस माई इंडिया पोल्स और जितने भी पोल्स थे उन्होंने प्रिडिक्ट नहीं किया था कि भारतीय जनता पार्टी छत्तीसगढ़ में भी अच्छा प्रदर्शन करेगी, लेकिन किया है उन्होंने। भूपेश बघेल की जिस तरीके से जो फील्डिंग रही वो छत्तीसगढ़ में नहीं चल पाई है। ऐसे काफ़ी मुद्दे थे, चाहे वो ट्राइबल्स का धर्मांतरण का मुद्दा था या फिर जो एससी कम्युनिटी थी उसमें लेकर भूपेश बघेल को जो गुस्सा था, बहुत सारी चीज़ें थी भूपेश बघेल के खिलाफ गई हैं। उन्हें लट्टू मास्टर कहा जाता था, लेकिन उनका ये लट्टू वार जो था चला नहीं इस बारी, और इसीलिए वो अब आ, अपनी सीट से छत्तीसगढ़ में लगभग हाथ धो चुके हैं। बात करें राजस्थान की, राजस्थान में जहां अशोक गहलोत, सचिन पायलट जैसे बड़े नेता अभी भी अपनी सीट्स मेंटेन कर रहे हैं, दिक्कत ये है कि अब जो लोगों का मैंडेट है वो बीजेपी की तरफ चला गया है। काफ़ी सारी चीज़ें जो राजस्थान में हो रही थी, एंटी इनकम्बेंसी वेव में राजस्थान बीजेपी के हाथ में गया है। ये ज़रूर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो प्रचार करने का जो तरीका था वहाँ पर लोगों को काफ़ी भाया है और इसलिए भी जो वोट है वो मोदी के नाम पर ही दिया गया है। जैसे अगर बात करेंगे दिया कुमारी जो हैं, जिस सीट से वो खड़ी हैं, उस पर भाजपा का अगर कोई भी खड़ा होगा तो निश्चित रूप से उसके जीतने के चांसेस ही थे। लोग ये भी सवाल कर रहे हैं कि क्या वसुंधरा राजे मुख्यमंत्री बनेंगी, अब कौन मुख्यमंत्री बनेगा राजस्थान में, इस पर तो बीजेपी ने अभी तक कुछ ज़्यादा बताया नहीं है, लेकिन आने वाले समय में बीजेपी के लिए भी ये चैलेंज होगा कि राजस्थान में जो मुख्यमंत्री बनेगा इसका सीधा फायदा 2024 के चुनाव में होगा। और निश्चित बात से इन राज्यों में जो आज चुनाव हुए हैं उसमें उन पार्टियों को फायदा मिलेगा जिनके पास ये राज्य आए हैं, जैसे कि बीजेपी के पास राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ है, तो इन सीटों का फायदा 2024 के चुनाव में भी होगा। और वाकई में ये जो चुनाव था इस साल का लिटमस टेस्ट था और अगले साल अब सारी ही पार्टियों को अपनी कमर कसनी पड़ेगी क्योंकि 2024 के अब जनरल इलेक्शन सामने आएंगे। लेकिन दिख रहा यही है कि जिस तरीके से भाजपा ने ज़मीन पर काम किया, इलेक्शन मैनेजमेंट बोलिए, लोगों का उनसे कनेक्ट बोल दीजिए या फिर कास्ट कॉम्बिनेशंस बोल दीजिए या गणित बोल दीजिए चुनाव के, उसमें बीजेपी फिर से खरी उतरी है। और आने वाले समय में भी इस तरीके से पता चलेगा कि अब बाकी पार्टियां भी कहने लगी। आम आदमी पार्टी की तरफ से एक ट्वीट आया, उन्होंने कहा कि हम अब सिंगल लार्जेस्ट ऑपोजिशन पार्टी हैं, हालांकि कांग्रेस के हाथ में कर्नाटका और तेलंगाना आ रही हैं, फिर भी आम आदमी पार्टी कह रही है कि हम लार्जेस्ट ऑपोजिशन पार्टी हैं। एक इंडिया अलायंस की मीटिंग भी बुलवाई गई है अब कांग्रेस के नेतृत्व में। तो ये तमाम चीज़ें अब गरमाती दिखाई देंगी और आने वाला समय और भी चुनाव को लेके दिलचस्प होने वाला है। अजय ठाकुर के साथ मिलन शर्मा, aaj tak.